हम आपको refrigerator के compressor में relay ओल्पी किस pin से लगाते हैं और कैसे लगाते हैं तो आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो यहां आप देखेंगे compressor में connection के लिए company कुल टीन pin देती है जिसे हम running starting और common कहते हैं तो इसकी जो common pin होती हो सबसे अलग होती है और common किन से हम सबसे पहले लगाते हैं OLP, OLP को आपको यहां सबसे पहले common pin से लगा देना होता है यहां नीचे देखेंगे running और starting pin होती है running starting pin से आपको हमेशा PTC जिसे आप relay कहते हैं लगा देना होता है इसके बाद हम इसको supply देने के लिए एक हिट तयार किये हैं और supplies में हम सबसे पहले इसके OLP में देते हैं तो यहां OLP में हमने दे दिया है और यह दूसरी supply यहां PTC में आपको देना होता है और आपको यह ध्यान रहे compressor के running pin पर supply जाना चाहिए तो PTC के किस pin पर आप supply दें तो यहां आप इसके pinों को जब सामने करते हैं तो right side में जो इसकी pin होती है उस पर आप दूसरी supply देंगे अब हम इसे आपको चला कर दिखाएंगे तो यहां देखेंगे हमारा compressor चालू हो गया है तो इस तरह से आपको किसी भी compressor में रिले और पी लगा लेना होता है थाइंक्यू